नमस्कार, सत श्री अकाल। आज दोस्तों बात करने वाला हूँ इंडिया इंडिया और श्रीलंका के बीच जो मैच होने वाला है, उसकी dream eleven team की। देखिए दोस्तों, अपना माई dream eleven खोल लीजिए। उसके बाद देखिए, विकेट कीपिंग सेशन में कौन कौन अवेलेबल है? के मेंडीज, ईशान किशन, यही दो लोग खेलेंगे। और बैटिंग सेशन है सूर्य कुमार यादव, पी निशांक, भानु राजपक्षा, दर्शन सायंका, दीपक हुड्डा, सी श्लंकी और ये फर्नांडो, शुभम गिल, ऋतुराज गायकवाड़, राहुल त्रिपाठी, ए बैंड्रा। ऑलराउंडर सेशन में ऑलराउंडर सेशन में अवेलेबल हैं Hardik Pandya, W Hasaranga, D D Silva, Axar Patel, C Karnataka, W Sundar. Bowling session में युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह, महेश तीक्षणा, हर्ष पटेल और पी मधुसूदन, एल कुमार, उमरान मलिक, के राजिता, शिवम मावी, एन थरसाडी, मधुसूदन का, यम कुमार, डी विलेज, ये ये खिलाड़ी हैं। और इनमें से कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा ये तो टीम अनाउंसमेंट होने के बाद पता चलेगा। दोस्तों अब हम dream eleven team बना लेते हैं। देखिए के मेंडीज विकेट कीपिंग सेशन में अच्छा खेल रहे हैं। ईशान किशन को भी ले लीजिए, अगले मैच में फ्लॉप ही थे, हो सकता है कुछ अच्छा कर जाएं। बैटिंग सेशन में सूर्य कुमार यादव, पी निशांक ये भी सही कर रहे हैं, लेकिन अब की बार पी निशांक को नहीं लेते। भानु राजपक्षा कंटिन्यू फ्लॉप जा रहे हैं। दर्शन सना का ये जो है डी का ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट दे रहे हैं, इनको ले लीजिए। और दीपक हुड्डा को जब भी मौका मिलता है दीपक हुड्डा भी अच्छा परफॉर्म करते हैं, दीपक हुड्डा को ले सकते हैं। ऑलराउंडर सेशन में बात किया जाए तो हार्दिक पांड्या कुछ खास ही कर नहीं पा रहे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से फ्लॉप ही हैं। हार्दिक पांड्या कभी भी परफॉर्म कर सकते हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं, इनको ले सकते हैं ऑलराउंडर में। उसके बाद डब्लू हसरंगा आ जाते हैं, अच्छा ही खेलते हैं, एक दो विकेट ले ही जाते हैं, इनको भी ले लीजिए। रही बात अक्षर पटेल की, अक्षर पटेल काफ़ी अच्छा फॉर्म कर रहे हैं बैटिंग बॉलिंग दोनों से, अक्षर पटेल को ले लीजिए। बॉलिंग सेशन में बात करें युजवेंद्र चहल कुछ खास कर नहीं पा रहे हैं, इनको हटा देते हैं। अर्शदीप सिंह पिछले मैच में फ्लॉप गए हैं, लेकिन ये अच्छे बॉलर हैं, इनको ले लीजिए। महेश तीक्षणा उसके बाद आ जाते हैं महेश तीक्षणा। महेश तीक्षणा को भी ले सकते हैं, अच्छा फॉर्म है पर हम नहीं लेंगे। हर्ष पटेल को भी हम छोड़ रहे हैं। उमरान मलिक अभी न्यू बॉलर हैं तो ये सही कुछ बॉलिंग कर रहे हैं, विकेट ले ही रहे हैं हर मैच में एक या दो, तो इनको लेना ही लेना है बिना सोचे। अब उसके बाद शिवम मावी की बात आ जाती है। पहले मैच में इन्होंने चार विकेट लिया था, पिछले मैच में चार विकेट लिया, दूसरे मैच में सांप सूंघ गया, एक भी विकेट नहीं ले पाए और माइनस पॉइंट कर दिए। इसलिए शिवम मावी को भी आप ट्राई करना चाहें ट्राई कर लीजिए। किसके जगह ट्राई करेंगे, हमें बैटिंग सेशन में किसी को इग्नोर करना पड़ा। सूर्य कुमार को हटा के हम फिर शंका को ले लेंगे, तो बॉलिंग सेशन में हम यहाँ पे आराम से शिवम मावी को ले लेंगे। ये हमारी हो गई टीम। अब बात करते हैं कैप्टनसी की। तो कैप्टनसी, कैप्टनसी के लिए सबसे सेफ ऑप्शन है अक्षर पटेल या तो फिर डी सनाका, ये सबसे सेफ है कैप्टनसी के लिए। चलिए अक्षर पटेल को लेना, के मेंडीज को भी ले सकते हैं, भी पिछले मैच में अच्छा फॉर्म किए हैं। आई किशन पूरी तरह फ्लॉप थे, तो इस आई किशन हो सकता है फॉर्म में आए, आने की कोशिश करेगा, इंडिया जीतने की कोशिश करेगा क्योंकि लास्ट मैच है। ईशान किशन को कैप्टनसी दे दीजिए, डी सनाका को दे दीजिए वाइस कैप्टनसी। टीम को कर लीजिए सेव। अब जो टीम का प्रीव्यू होने वाला है कुछ इस तरह होने वाला है, देखिए। विकेट कीपिंग पोजीशन में ईशान किशन हो गए और बैटिंग सेशन में सूर्य कुमार यादव, डी सनाका, सी एस लंका और ऑलराउंडर सेशन में अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या, शिखर नोटके और बॉलिंग सेशन में के रजता, शिवम मावी और अर्शदीप सिंह, उमरान मलिक। पिछला मैच, पिछला मैच में काफ़ी लॉस गया था, जो शिवम मावी और अर्शदीप दोनों को कैप्टनसी बीसी कर रखे थे, कैप्टनसी बीसी ये दोनों माइनस में चले गए थे, इनको सांप सूंघ गया, एक भी विकेट नहीं ले पाए। लेकिन हर कोई हमेशा फ्लॉप तो रहेगा नहीं, इसलिए अब की बार फिर से इनको लिया जा रहा है, एक बार फिर से ट्राई करते हैं, ठीक है। और आप लोग चाहें तो टीम में चेंजिंग कर सकते हैं, किसी को भी ले सकते हैं प्रेडिक्शन के हिसाब से, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करो और चैनल को शेयर करो।